हमने जीवन को पूरी तरह जिया, लेकिन ना भगवान का डर था, ना नर्क का, किसी चीज का कोई डर नहीं था। हिंदू कोई धर्म नहीं है, ये एक भगवान रहित धरती है, कोई नैतिकता नहीं है, कोई धर्मादेश नहीं है। जिस पल आपने अपने शरीर और मन को अपनी उन्नति का सोपान बना लिया, आप एक हिंदू बन जाएँगे। ये सारी दुनिया के साथ होना चाहिए। हिंदू कोई वाद नहीं है, हिंदू एक भूमि है और धीरे-धीरे समय के साथ हिंदू एक संस्कृति बन गई। हिंदू न कभी वाद था, न ही आज ये कोई वाद है। खैर, ये बात और है कि राजनीतिक परिस्थितियों और लोगों के बीच सत्ता की खींचातानी से लोग इसे अपने हिसाब से जैसे मर्जी तोड़ेंगे, मरोड़ेंगे, लेकिन हिंदू की पहचान भूमि से है। वो भूमि जो हिमालय और हिंदू सागर के बीच है, यानी कि हिंद महासागर के, इस पर्वत श्रृंखला और महासागर के बीच की ये भूमि हिंदू है। तो वो लोग जो यहाँ रहते थे वो अपने आप से हिंदू हो गए और इसीलिए इसे हिंदुस्तान कहा जाने लगा, हिंदुओं की भूमि। भूमि हिंदू थी तो लोग हिंदू हो गए, क्योंकि लोग हिंदू हो गए इसलिए
The nation or all the nations which were there at that time in this region became collectively Hindustan.
राष्ट्र, वो सभी राष्ट्र जो उस समय इस क्षेत्र में थे, सामूहिक रूप से हिंदुस्तान बन गए। जैसे जब हम यूरोपियन कहते हैं तो ये फ्रेंच हो सकता है, ये इटालियन हो सकता है, ये स्पेनिश हो सकता है, या ये शायद अब यूक्रेन हो सकता है, हमें नहीं पता और कौन यूरोपियन बन जाएगा। टर्की यूरोपियन बन रहा है। तो उसी तरह इतिहास में अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरह के लोग, अलग-अलग तरह के राज्य और साम्राज्य, सारे के सारे सभी हिंदुस्तान कहलाए जाने लगे। कोई संस्कृति किसी एक मान्यता या किसी एक शिक्षा का परिणाम नहीं होती, नहीं ये किसी एक किताब से निकल कर आती है।
कई तरह की चीज़ें हुई। अगर भूगोल की दृष्टि से देखें, या जातीयता की, या भाषाओं की, या फिर संस्कृति की दृष्टि से, अनेक प्रकार की चीज़ें इस भूमि के हर छोर पर हुई हैं। इतने प्रकार की कि ये ज़्यादातर लोगों की कल्पना से परे हैं। उन्नीस हज़ार से ज़्यादा भाषाएँ विकसित हुईं। उन्नीस हज़ार भाषाएँ अकेले हिंदुस्तान में। इसका मतलब है कि इतनी ही तरह की संस्कृतियाँ थीं, इतनी ही तरह के लोग थे, इतनी ही तरह का खाना पकता था। हाँ, विभिन्न चीज़ें थीं। एक कैलाइडोस्कोप था। चाहे आप इसे जैसे देखें, इसमें विविधता है। पर यह है किस बारे में? अगर इंसान की बुद्धि को इनसे मुक्त कर दिया जाए, यानी डर से, अपराध बोध से, और कहीं और मिलने वाले किसी फालतू इनाम से, चाहे आप इसे हेवन कहें, पैराडाइज कहें, स्वर्ग कहें, या आप इसे कुछ भी कहें कि वहाँ ऊपर कुछ इनाम मिलेगा, या सजा के डर को, या अपराध के बोध को, अगर आप इन तीन चीज़ों को इंसान के मन से निकाल दें तो स्वाभाविक है इंसान की बुद्धि खोजना चाहेगी। ये जो हेवन की धारणा है, या पैराडाइज की धारणा है, या स्वर्ग की धारणा है, ये इसलिए लुभावनी है सिर्फ़ इसलिए क्योंकि वो लालच से भरी पड़ी है। यहाँ जो मौजूद है वो काफ़ी नहीं है, वहाँ कुछ और है जो ज़्यादा है। उन्हीं चीज़ों का बढ़ा चढ़ा बेवकूफ़ाना रूप है जो आपको पता है कि यहाँ है। अगर इन तीन चीज़ों को इंसान की बुद्धि से निकाल दिया जाए तो इंसानी बुद्धि स्वाभाविक रूप से परम प्रकृति की खोज करेगी कि हम कौन हैं। तो इस खोज में इस संस्कृति को मिला है खगोल शास्त्र। आज सबके पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के अधिकार हैं। भारत ही एकलौता ऐसा देश है जिसके पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के अधिकार नहीं है। हर वो चीज़ जो भारतीय है या इस हिंदुस्तान की है, उसे चुरा कर सारी दुनिया में उपयोग किया गया है और हर कोई उसे अपना बता रहा है,
Well,
क्योंकि उनके पास बारूद था, जो कि बहुत सारी ताकत होती है, है ना? तो
we encountered astronomy, we encountered mathematics.
इस खोज में हमें खगोल शास्त्र मिला, हमें गणित मिली। इस भूमि और इस संस्कृति के बिना इस दुनिया में गणित का अस्तित्व ना होता।
नहीं, आप सब ताली इसलिए बजा रहे हैं, अरे वाह, स्कूल में कोई मैथ ना होती। नहीं, मैं वो नहीं कह रहा हूँ।
<laughs>
अगर गणित ना होती तो विज्ञान ना होता। आज इतने सारे काम जो हम दुनिया में कर रहे हैं, तकनीक के संदर्भ में इतनी सारी चीजों का जो हम दुनिया में आनंद ले रहे हैं, वो सब न होता अगर एक विकसित गणित न होती, जो कि हमें हमारे प्रयास और खोज के रास्ते में मिली, क्योंकि हमारे मन में कोई निष्कर्ष नहीं थे, हमें कोई डर नहीं था, नहीं हमें कोई लालच या अपराध बोध भरा हुआ था। हमने जीवन को पूर्णता में जिया, लेकिन भगवान का कोई डर नहीं था, नर्क का कोई डर नहीं था, ना ही किसी और चीज का डर था, क्योंकि हमने देखा कि सबसे महत्वपूर्ण चीज है खोजना, जानना। तो खगोल विज्ञान, गणित, संगीत, वैसे तो कई तरह के संगीत हैं, पर अगर आप ध्यान दें तो आप देखेंगे कि जो शास्त्रीय संगीत इस धरती से उभर कर आया है, उसके आधार की जटिलता की तुलना में उसके जैसा दूसरा और कुछ नहीं है। ये मेरी राय नहीं है, दुनिया के महानतम म्यूजिशियंस ऐसा कहेंगे। जब आधार इतना जटिल हो तब इस पर आप कुछ भी बना सकते हैं, इसकी कोई सीमा नहीं है। अगर आपके पास आधार उतना उन्नत नहीं है तो आप जो भी बनाएंगे वो न्यूनतम होगा। आप न्यूनतम का ही निर्माण कर सकते हैं।
So there is a very complex understanding of math- mathematics.
तो गणित की एक बहुत ही उन्नत समझ है, उसके कई पहलुओं की समझ है, खास तौर से ज्योमेट्री की और खगोल विज्ञान की। ये वो संस्कृति है जिसने छह से सात हजार साल पहले ही ये स्पष्ट रूप से बता दिया था कि पृथ्वी गोल है और यह ग्रह सूर्य की परिक्रमा कर रहा है। हमने माना नहीं कि पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र है। ये समझ हमें इसलिए नहीं आई कि ये देश वैज्ञानिकों से भरा हुआ था। ये समझ हमें इसलिए आई क्योंकि हम खोजी थे। अगर आप वाकई सच में विज्ञान में रुचि लेते हैं तो आप जरूर एक खोजी होंगे। आप किसी चीज को मानने वाले बनकर वैज्ञानिक नहीं हो सकते, ये संभव ही नहीं है। क्योंकि मानना मतलब आपने उन चीजों के बारे में निष्कर्ष बना रखे हैं जिनका आपको कोई अंदाजा नहीं है। हमें मैथमेटिक्स मिला, संगीत मिला, खगोल विज्ञान मिला, रहस्यवाद मिला, कई जादुई और रहस्यमयी चीजें मिली, पर हम फिर भी खोजते रहे, क्योंकि हमारा खोजना इसके या उसके बारे में नहीं था जो हम समझते थे कि हमारे लिए उपयोगी है, बल्कि हम उस सत्य को खोजना चाहते थे जो हमारे अस्तित्व का आधार है, इसकी प्रकृति को कि ये क्या है। इस खोज में हम खोजते ही खोजते चले गए।
जैसे जैसे हमारा प्रयास और खोज और ये बोध गहरा हुआ और जैसे ही ये बहुत गहन हुआ तो हमें मिली शून्यता। जब हमें शून्यता मिली तो हमने कहा, शिव। तब हमने पाया कि हर चीज़ का आधार यही शून्यता है।